फ्रेंड्स, दीपावली आई, हमने खूब खुशियां मनाई, खूब रंग बिरंगे दीपक जलाए, फुलझड़ियां जलाई, पटाखे चलाए, लोगों को गिफ्ट दिए, लोगों से गिफ्ट लिए और बहुत सारी हमने एंजॉय किया। ये सबसे बड़ा त्योहार है, हमने इतना एंजॉय किया। और दीपक जो हमने जगाए थे, माता लक्ष्मी का आगमन किया था कि माता लक्ष्मी हमारे घर में आए, हमारा जीवन खुशियों से भर जाए, हमारे घर में रिद्धि सिद्धि आए, खूब धन वर्षा हो, शरीर तंदुरुस्त हो। ये सभी सभी देवताओं को हमने आवाहन किया जिससे हमारा जीवन जो है खुशियों से भरपूर हो। तो दिवाली जब बीत गई तो अगले दिन क्या किया हमने, जो दीपक हमने इतनी श्रद्धा से ज-, जगाए थे, माता रानी का आगमन किया था, उसमें उनका माता रानी को बुलाया था कि आओ हमारे घर में खुशियां जगमगाएं, हमारा जीवन खुशियों से भर जाए। तो नेक्स्ट डे हमने क्या किया, सफाई वाला आया तो हमने सफाई वाले से बोला कि भैया इसको झाड़ू लगा कर ना डस्टबिन में बाहर कूड़े में डाल देना। हमें अनअवेयरिंगली बहुत, सभी लोग तो नहीं ऐसा करते, लेकिन कुछ लोग ऐसा करते हैं कि जो दीपक बचे होते हैं उन दीपकों जो को जो है वो अपने कूड़ा करकट में फेंक देते हैं, जो कि बहुत ही गलत बात है। हमने इन दीपकों में माता रानी का आवाहन किया था, माता रानी को बुलाया था, देवताओं को बुलाया था कि देवताओं आओ, आकर हमारा घर जो है खुशियों से भरपूर कर दो। तो देवताओं ने आकर हमें खुशियां दी, लेकिन हम उन खुशियों को ऐसे ही जा, कैसे जाने दें? ये गलती हमने नहीं करनी। ये जो दीपक हैं ये nature से मिले हैं, मिट्टी से मिले हैं, और मिट्टी में ही इनका अ, समर्पण किया जाए तो वही सबसे बेस्ट है। क्योंकि कोई ऐसी जगह उन दीपकों को वापस रखें कि जहाँ जो मिट्टी की चीज जो है मिट्टी में मिल जाए, ताकि जो है nature की बर्बादी ना हो। हमने nature की खूब बर्बादी की इन दिनों, अपने त्योहार में आए, अपने एंजॉयमेंट में हम ये भूल गए कि हमने एनवायरनमेंट को कितना गंदा कर दिया, कितना पोल्यूशन कर दिया है, कितनी बीमारियां फैल गई हैं इससे। ये अनअवेयरिंगली हमारा कर्म गलत हुआ है, हमने इस कर्म को आगे से सुधारना है। इस बार दिवाली पर हमने प्रण लिया था कि हम ऐसा नहीं करेंगे, पोल्यूशन नहीं जाने दे, आने देंगे, nature के साथ खिलवाड़ ना करें, क्योंकि आज हम nature के साथ खिलवाड़ करेंगे, कल को nature भी हमारे साथ कुछ ना कुछ गलत कर सकती है। nature हमेशा हमें देती है, कुदरत का काम है देना, लेकिन हम उसके देने में भी जो अपनी गलतियां कर देते हैं, जो अपने मिस्टेक्स कर देते हैं, तो उसका खमियाजा हमें भुगतना पड़ सकता है। इसलिए जो हमने प्रण किए थे कि माता रानी हमारे घर खुशियों का आगमन करे, हमारा जीवन जगमगाए, जीवन में जो परेशानियां हैं, चिंताएं हैं, वो सब खत्म होकर ये आत्मा रूपी दीपक जो है सदा जगता रहे। तो इस जगमगाहट में अगले दिन हम क्यों भूल जाते हैं कि इन दीपकों को ले जाओ, अभी इनका कोई काम नहीं है।
ऐसा ना करें। हमने घर से कूड़ा करकट निकाला और जगह जगह से सफाई की, खूब अच्छे से सफाई की। और सफाई का कंसेप्ट हमारे मन की सफाई से है। मन के कोने में जो कचरा भरा हुआ है वो तो दीपावली के साथ नेक्स्ट डे जो है हमें खत्म कर देना है। दीपावली के साथ ही उसको जैसे सफाई को बाहर कूड़े करकट निकाला है, ऐसे मन के अंदर भरे हुई बातों को, कुछ गलत बातों को हमने निकाल देना है। जीवन को स्वस्थ बनाना है, खुश बनाना है। अब सारा साल हमें ध्यान रखना है कि मन के कोने में ये जो हमने गंदगी साफ की है, जैसे घरों की गंदगी साफ की है, ऐसे मन की गंदगी साफ करनी है। लोगों के प्रति हमने जो बातें पकड़ कर रखी है उसको दूर करना है। दीवाली के अगले दिन क्या होता है कि दुकानें बंद रहती हैं, सिर्फ जो व्यापारी लोग होते हैं वो अपने बही खातों को देखते हैं, उसका हिसाब किताब रखते हैं कि क्या नफा हुआ, क्या नुकसान हुआ, किसका क्या लेना है, क्या देना है। सिमिलरली यहाँ यहाँ भी एक बही खाता है, हमारे कर्मों का हिसाब है, कर्मों का लेखा जोखा है। हमने ये देखना है कि ए, क्या हमने किसी का पकड़ा हुआ है, कितने वर्षों से पकड़ा हुआ है, कितने गहराई से पकड़ा हुआ है, उस चीज को हमने दूर करना है। जितना जितना कचरा जो अंदर पकड़ा हुआ है उसको let go करेंगे तो यहाँ जो है आत्मा का दीपक जो है खूब जगमगाएगा और हमारा हम जो बड़ा लाइट से रोशनी जैसे फील करेंगे, हल्के फुल्के फील करेंगे और जीवन खुशियों से भरता रहेगा। तो दीपावली के अगले दिन जो हमने ये भी ध्यान, जैसे दीपावली पर हमने जो चीजों का ध्यान रखना था, दीपावली के बाद जिन चीजों का ध्यान रखना है उस चीज को भी हमने ध्यान में रखना है कि चीजों को ऐसे ही वेस्ट नहीं करना, nature के साथ कोई खिलवाड़ नहीं करना, अपने मन को हमेशा खुश और रिलैक्स रखना है और अपनी आत्मा के अंदर शांति, खुशी, प्यार, तंदुरुस्ती ये सब लेकर आनी है। ये कैसे आएगी? जब हम nature के साथ कोई छेड़छाड़ नहीं करेंगे, जब यहाँ पर जो भारीपन पकड़ा हुआ है, यहाँ पर जो हमने कचरा पकड़ा हुआ है, उस कचरे को दिवाली के साथ ही बहा देना है और जीवन खुशियों से भरपूर रखना है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसे लगी, आप अपने कमेंट जो जरूर कमेंट बॉक्स में देना, मुझे इंतजार रहेगा। और चैनल को जो है सब्सक्राइब भी कर देना और वीडियो को शेयर भी कर देना। शुक्रिया फ्रेंड्स।